हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh university of medical science CPNET यानी Saifai Paramedical 2020 के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप फ्रेंड्स थंबनेल देख पा रहे होंगे कि बहुत सारे स्टूडेंट में यही डाउट रहता है कि पेपर ऑनलाइन होगा इस बार या ऑफलाइन होगा, नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, कितने नंबर में सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये काफ़ी सारे स्टूडेंट के यही टॉपिक रहते हैं, यही डाउट रहते हैं। तो फ्रेंड्स आप कंफर्म है, बहुत सारे स्टूडेंट अब भी डाउट में हैं क्योंकि लगातार ये पेपर होता आ रहा है वो ऑफलाइन होता आ रहा है। लेकिन इस बार आप कंफर्म रहें, Uttar Pradesh university of medical science CPNET ने स्पष्ट रूप से कह दिया है। और जैसा कि आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो, उसमें साफ-साफ लिखा है कि इस बार कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, यानी सीबीटी एग्जाम होगा, ऑफलाइन एग्जाम आपका नहीं होने वाला है। इस बार ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा Uttar Pradesh university of medical science CPNET 2020 का। बिल्कुल कंफर्म रहें आप, इस बार ऑफलाइन नहीं होने वाला है, ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है कि नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी। जब ऑनलाइन एग्जाम होगा तो क्या नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, या लगातार जैसा नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है वैसा भी इस बार रहने वाला है। तो फ्रेंड्स आप बिल्कुल कंफर्म रहें, इस बार भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी स्टूडेंट के लिए है, क्योंकि सीबीटी मोड में भी अगर माइनस मार्किंग नहीं है तो ये बहुत बड़-, बड़ी राहत है स्टूडेंट के लिए। क्योंकि आप जो भी एग्जाम देखते हैं अगर वो कंप्यूटर बेस्ड होता है, ऑनलाइन होता है, तो उसमें 1/4 या 1/3 माइनस मार्किंग होती है। लेकिन इस बार कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है Uttar Pradesh university of medical science CPNET 2020 का, लेकिन इसमें माइनस मार्किंग का कोई भी प्रावधान नहीं किया गया है। अब बात करते हैं कि कितने नंबर में सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये कितने नंबर में सिलेक्शन हो जाएगा ये कहीं ना कहीं डिपेंड करता है कि कितने स्टूडेंट कितना ज़्यादा नंबर लाते हैं। अगर आप लास्ट ईयर की बात करें तो आ, तो स्टूडेंट 78 79 नंबर में टॉप कर जाता है, और जिनके नंबर 55 प्लस 60, 55 से लेकर 60, 65, 55 से ऊपर होते हैं उनको आसानी से डिग्री कोर्सेस आसानी से उन्हें मिल जाता है। इस बार भी आप कंफर्म रहे, क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम में बिल्कुल आप इस बार कंफर्म हैं कि जिनके नंबर 55 प्लस हैं वो स्टूडेंट का सिलेक्शन आसानी से होने वाला है। और कहीं ना कहीं ये कितने नंबर में सिलेक्शन हो जाता है ये डिपेंड करता है नंबर आप अप्लीकेंट कितने हैं और किन किन स्टूडेंट ने कितने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। तो इस बारे में विस्तृत जानकारी के लिए एक अलग से वीडियो आ जाएगा कि इस बार कितने नंबर में सिलेक्शन होने जा रहा है। और ये वीडियो लगभग जब आपका एग्जाम हो जाएगा उसके बेसिस पर ही आएगा कि कितने स्टूडेंट का पेपर किस टाइप से गया है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपके जो भी क्वेश्चंस हो जिनका अगर आपको आंसर नहीं मिला है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने क्वेश्चन के आंसर पूछ सकते हैं। Thanks for watching and subscribe my channel.